धनबाद ADJ उत्तम आनंद के संदिग्ध मौत मामले से जुड़ी ताजा जानकारी के साथ सीबीआई आज इस केस को हैंडओवर ले सकती है। जी हां, बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता रहे हैं। सीबीआई को राज्य सरकार ने जांच की अनुशंसा की है और आज संभवतः केस का हैंडओवर सीबीआई ले सकती है। 18 साल बाद धनबाद में सीबीआई क्राइम ब्रांच की एंट्री होगी। बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता रहे हैं, ADJ आठ उत्तम आनंद के संदिग्ध मौत मामले में राज्य सरकार सीबीआई जांच की अनुशंसा कर चुकी है। संभावना है कि आज सीबीआई इस केस को हैंडओवर लेगी। तो 18 साल बाद किसी जांच की जिम्मेदारी धनबाद से जुड़े किसी मामले की जानकारी सीबीआई अपने अंडर में लेगी और इस मामले की जांच पड़ताल सीबीआई करेगी, इस बात की संभावना व्यक्त की जा रही है। हमारे सहयोगी दिलीप और अधिक जानकारी के साथ जुड़ रहे हैं। दिलीप, ADJ आठ उत्तम आनंद की मौत के मामले की जांच की सीबीआई जांच की अनुशंसा राज्य सरकार पहले ही कर चुकी है और संभावना है कि आज ये केस सीबीआई हैंडओवर में ले लेगी। क्या ताजा जानकारी मिल पा रही है?
देखिए, बिल्कुल, जब से मुख्यमंत्री ने घोषणा की थी और एसआईटी टीम का भी गठन हुआ था, उसी समय से लग रहा था कि अगर जांच की प्रक्रिया सही दिशा में नहीं जाएगी तो इस पूरे मामले को सीबीआई हैंडओवर लेगी, क्योंकि पूरे तरीके से इस घटनाक्रम पे हाईकोर्ट और सुप्रीम कोर्ट भी नजर बनाए हुए हैं। ऐसे में कल जब रिपोर्ट सौंपी गई थी तो हाईकोर्ट ने कुछ रिपोर्ट पर आपत्ति दर्ज कराई थी और ये कहा था जल्द से जल्द इस मामले को सीबीआई को हैंडओवर किया जाए। तो हो सकता है कि आज सीबीआई की टीम दिल्ली से या फिर जिन सीबीआई टीम को ये मामले की जांच मिलेगा वो, वो Ranchi पहुंचेंगे और सरकार या फिर जो अन्य अधिकारियों से मुलाकात करने के बाद केस कैसे हैंडओवर करेंगे इस पर चर्चा होगी। लेकिन कह सकते हैं कि <clears throat> ये पूरा मामला अब सीबीआई के हाथ में जाएगा और सीबीआई की क्राइम ब्रांच के हाथ में जाएगा। 18 साल के बाद धनबाद के ऐस, कोई ऐसा मामला है जो सीबीआई के क्राइम ब्रांच को जाएगा। इसके पहले 2003 में यहाँ पे कोयला व्यवसायी प्रमोद सिंह की हत्या हुई थी, उसके मामले में सीबीआई क्राइम ब्रांच को जांच का जिम्मा गया था। और जो अभी बाग निरसा से विधायक है अपर्णा सेन गुप्ता, उनके पति की भी हत्या हुई थी गोली मार करके, उस मामले को भी सीबीआई के क्राइम ब्रांच को दिया गया था और दोनों मामले का उद्भेदन हुआ था और जिसमें आरोपी अभी भी सलाखों के पीछे हैं। तो इस समय बहुत बड़ी पहल है और बहुत अच्छी बात मानी जा रही है कि सीबीआई क्राइम क्राइम ब्रांच को यह मामला मिलता है तो शायद जिस तरह से जाँच करने का जो तरीका है सीबीआई की, उस जांच में पारदर्शिता रहेगी और आगे ये कहा जाएगा कि जल्द से जल्द खुलासा होगा इस मामले में। लेकिन एसआईटी की टीम भी पिछले लगातार पाँच दिनों से धनबाद में है और उनकी जांच प्रक्रिया भी काफी तेज चल रही है।
जी।
हर एक बिंदु पे, हर एंगल पे उनकी जांच हो रही है। जिन जिन लोगों से पूछताछ करनी थी, जिन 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 लोगों पे उन्हें शक हुआ इस मामले से जुड़े हुए, उन लोगों से पूछताछ की, लेकिन पूछताछ में किस तरह की बातें आई इसका खुलासा उन्होंने जिक्र नहीं किया। हो सकता है कि हाईकोर्ट में जो रिपोर्ट सबमिट की हो उस रिपोर्ट में कुछ जिक्र होगा जिस पर हाईकोर्ट ने आपत्ति जताई थी। तो कह सकती है सीबीआई अब इस पूरे मामले की अगर आज हैंडओवर लेती है तो सारे दस्तावेज लेंगे और जांच की दिशा सही दिशा में जाएगी। लेकिन एक कल एक पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी जारी हुआ था जिसमें ADJ की जो मौत हुई थी, ये कहा गया कि उनके अंदरूनी और बाहरी इलाकों में कई चोट आई थी और ऑटो के धक्के से चोट लगने की संभावनाएं जताई जा रही थी। इस, इस, इस मामले को भी सीबीआई अब कैसे आगे ले जाएगी, क्या ये साजिशन धक्का था या जानबूझकर धक्के धक्का मारा गया था या अनजाने में धक्का लगी, इसके पीछे कौन हो सकते, तो कई बातें हैं।
हम्म
अब सीबीआई इस, इस बात को लेकर के कैसे जांच करेगी ये देखने वाली बात होगी। लेकिन कह सकते हैं कि अगर सीबीआई की टीम आज पहुंचती है तो एक बड़ा बड़ी खबर यह होगी कि सीबीआई की क्राइम ब्रांच इस केस को अपने हाथ में लेगी।
जी
जी
बिल्कुल। इस बीच दिलीप, एसआईटी भी अपनी जांच को पूरी गति दिए हुए है, एक के बाद एक नए जानकारी इस मामले से जुड़ते जा रहे हैं। तो क्या एसआईटी जांच अब तक किसी ऐसे मुकाम पर पहुंची है जहां से जल्द नतीजे निकलने की संभावना हो, इस पूरे घटनाक्रम का उद्भेदन होने की संभावना दिख रही हो?
देखिए, जिस तरह से एसआईटी की टीम लगातार जांच कर रही है और जो एसआईटी के जो चीफ बनाए गए हैं ADJ संजय आनंद लाटकर, वो भी पिछले कई दिनों से धनबाद में कैंप किए हुए, वरीय पुलिस पदाधिकारियों का कैंप है यहाँ पर। जिस तरीके से वो जांच कर रहे हैं, जाहिर सी बात है कहीं ना कहीं कड़ियाँ जुड़ रही होगी, क्योंकि हाई प्रोफाइल मामला है और एसआईटी की टीम भी ये सुनिश्चित करना चाहती है कि कहीं से भी कोई ऐसी त्रुटि ना हो कि बाद में उनकी जांच पे सवाल उठाए जाएं।
हम्म
इसलिए बहुत कुछ वो मीडिया में नहीं बोल रहे हैं और जाँच किस ओर जा रही है इनका भी खुलासा नहीं कर रहे। लेकिन जिस तरह से जाँच की प्रक्रिया चल रही है, जाहिर सी बात है कई दस्तावेज, कई सबूत एसआईटी की टीम भी हाथ लगे होंगे कि इस, इस, इस मामले में, हत्याकांड के मामले में या जो टक्कर से मौत इस मामले में किस दिशा में ये केस जा सकता है, किन किन बिंदुओं को सामने रखना रख, रख, रखा जा सकता है कि इसका जल्द से जल्द उद्भेदन होता है।
जी
ऐसे में कह सकते हैं कि एसआईटी की टीम भी नजर बनाए हुए और पूरे गति से इस केस की जांच कर रहे हैं, क्योंकि कल भी जब एसएसपी का बयान आया तो उन्होंने साफ तौर पे कहा था कि उनका जांच जारी रहेगा जब तक सीबीआई केस अपने अंडर हैंडओवर नहीं लेती। तो जाहिर सी बात है जांच में सारे पहलू को सामने करने की बात आ रही होगी, आ रही है सामने, ताकि सीबीआई अगर कोई सवाल करे कि इस बिंदु पर एसआईटी की टीम ने जाँच क्यों नहीं की है, इस बिंदु पर एसआईटी टीम ने कोई रिपोर्ट तैयार क्यों नहीं की है, तो सीबीआई को भी ये, ये लगे कि हाँ एसआईटी की टीम ने भी अपनी रिपोर्ट और अपनी जो जांच का दायरा था काफी स्ट्रॉन्ग था और सही तरीके से जांच कर रही थी, जिसका फायदा सीबीआई जांच में सीबीआई को मिल सकता है।
हम्म
जी
बिल्कुल, सीबीआई को जो अब तक एसआईटी की टीम ने जांच पड़ताल की है उससे स्वाभाविक है कि फायदा मिलेगा, क्योंकि अब तक हम लगातार एसआईटी की हर कार्रवाई पर नजर बनाए रखे थे। चार चार से आठ आठ घंटे तक अधिकारी हर एक बिंदु पर बंद कमरे में मंथन किया करते थे और आगे किस तरह से कार्रवाई की जाए उस पर मंथन होता था। अब तक की हुई कार्रवाई की समीक्षा होती थी, तो घंटों बैठक चलती थी वरीय अधिकारियों की और फिर कई नाम भी जुड़ते गए इस मामले में। और ताजा नाम जुड़ा रंजय सिंह के पिता और पत्नी का, जिन्हें पूछताछ के लिए एसआईटी ने नोटिस देकर बुलाया था। तो ये नाम किस तरह से इस पूरे प्रकरण से जुड़ रहा है? रंजय सिंह संजय सिंह का करीबी था, ये सभी जानते हैं। तो इस दिशा में क्या कुछ जानकारी है दिलीप, ये भी समझना चाहेंगे।
देखिए, बिल्कुल जिस तरह से एसआईटी की जांच आगे बढ़ रही है और लगातार जांच बढ़ रही है, हर बिंदु पे जांच बढ़ रही है, कोई बिंदु खाली नहीं छोड़ना चाह रहा। और यही वजह है कि ADJ आठ के बेंच में जो जो मामले चल रहे थे, रंजय सिंह हत्याकांड से जुड़े मामले चल रहे थे, अमन सिंह जो Ranchi जेल में बंद है उनसे उनके गुर्गे से जुड़े मामले चल रहे थे, कई ऐसे अपराधियों की उन्होंने सजा सुनाई थी डाल्टनगंज में, उनसे उनसे उन, उन, उनके मामले को लेकर के भी एसआईटी की टीम ने पूछताछ की है। तो इसमें इस मामले में जो हर्ष सिंह है, जो नीरज सिंह के काफी करीबी बताए जा रहे हैं, और जब रंजय सिंह की हत्या हुई थी तो जो शिकायत दर्ज कराए गए थे संजीव सिंह की तरफ से, उनके रंजय के परिवार की तरफ से, उसमें हर्ष सिंह का भी नाम लिया गया था, जो स्वर्गीय नीरज सिंह और और जो झरिया की विधायक पूर्णिमा सिंह उनके उनके रिश्तेदार हैं, उनसे भी पूछताछ की गई। रंजय सिंह जिनकी मौत हुई थी उसके परिवार और उसके पत्नी और उसके पिता से, से भी इस मामले को लेकर के पूछताछ की गई। और एक स्पेशल टीम Ranchi जेल भी गई थी जहां पे अमन सिंह जो शूटर रहा है, जिस, जिस जिन पे नीरज सिंह की हत्या करने का आरोप है, उससे भी पूछताछ स्पेशल टीम जाके की।
जी।
और जो जिस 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 शख्स को आजीवन कारावास सुनाई सजा सुनाया गया था उनके परिजन से और जेल में बंद उनसे भी पूछताछ की गई है। तो कई कई लोगों से कल काफी देर तक पूछताछ की गई, अलग अलग टीम पूछताछ की, लेकिन पूछताछ में किस तरह की बातें सामने आई है इसका एसआईटी की टीम की तरफ से खुलासा नहीं किया गया। लेकिन कह सकते हैं कड़ियों को जोड़ने के लिए, मैं बार बार ये कह रहा हूँ, कड़ियों को जोड़ने के लिए, इस हत्याकांड या एक्सीडेंट को खुलासा करने के लिए जिन जिन लोगों से जरूरत पड़ रही है पुलिस को पूछताछ करने को लेकर के, दस्तावेज जुटाने को लेकर के, सारे दस्तावेज जुटा रहे, सारी बातों को सामने रख रहे हैं।
हम्म
ऐसे में अब सीबीआई के हाथ में केस जाएगा, सीबीआई की जांच की दिशा क्या होगी, सीबीआई किस किन किन एंगल को जांच करिए, क्या एसआईटी टीम ने सारे एंगल को टच किया है कि नहीं किया है, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन एसआईटी की टीम भी लगातार ये कोशिश कर रही है कि जल्द से जल्द इस मामले का उद्भेदन करे। जी
बिल्कुल, यानी कि एसआईटी की टीम हर उन पहलुओं की छानबीन कर रही है कि किसी मामले में सुनवाई से अगर आरोपी पक्ष या वादी पक्ष असंतुष्ट है तो कहीं उसने इस तरह की कार्रवाई तो नहीं की, या फिर कुछ और जो अलग संभावनाएं बन सकती है उस दिशा में भी जांच को बढ़ाया जा रहा है एसआईटी द्वारा।
देखिए, हर संभावना पे जांच बढ़ाया जा रहा है एसआईटी के द्वारा, क्योंकि इनके ऊपर सबसे बड़ा प्रेशर है कि सरकार ने सीबीआई जांच की अनुशंसा की थी, हाई कोर्ट भी ने कहा है कि अब इस पूरे मामले की सीबीआई जल्दी से जल्दी टेक ओवर करे, तो इनके ऊपर एक प्रेशर भी है कैसे इस मामले का उद्भेदन कर दे।
हम्म
और अगर इस मामले का जल्द से जल्द उद्भेदन कर लिया जाता है तो जाहिर सी बात है आ, सरकार के लिए और एसआईटी टीम के लिए भी बड़ी उपलब्धि होगी, क्योंकि ये बहुत बड़ा हाई प्रोफाइल मामला है। और ऐसे ऐसे इस तरह के मामले कभी कदाल जांच के दायरे में आते हैं। जिस तरह से सरकार ने आनन फानन में एसआईटी टीम की गठन की थी और एसआईटी टीम पिछले छह दिन हो गए हैं धनबाद में कैंप किए हुए और इस पूरे मामले की लगातार मॉनिटरिंग कर रहे हैं।
हम्म
तो मॉनिटरिंग में मैं बार बार कह रहा हूं कि एसआईटी की टीम बहुत कुछ खुलकर नहीं बोल रही, हो सकता है कि उनका जांच का दायरा प्रभावित हो, जिन जिन जिनको इस मामले में संदिग्ध मान रहे हो वो कहीं भाग जाए, जो जो इस मामले के आरोपी मुख्य आरोपी है वो कहीं भाग जाए, तो इस मामले को लेकर के कहीं से भी खुलकर बातें सामने नहीं आ रही।
जी
लेकिन जिस तरह से लगातार आठ आठ घंटे बैठकों का दौर जारी है, रात में दो दो बजे रात तक बैठक होती है और तमाम पुलिस पदाधिकारी के साथ बैठक होती है, जो अलग अलग पच्चीस टीमें बनाई गई हैं जांच को लेकर के, जो जांच जो अधिकारी है वो जब आते हैं अपनी रिपोर्ट के लेकर के, उस रिपोर्ट पे चर्चा होती है, उस रिपोर्ट पे विमर्श होता है, उस रिपोर्ट में अगर कुछ खामियां दिखती है और लगता है कि इस एंगल पे भी जांच होना चाहिए, तो तुरंत वो अधिकारी निकलते हैं और उस एंगल पे जांच करके फिर से रिपोर्ट रखते हैं। तो जाहिर सी बात है कि एसआईटी की टीम और जो पुलिस है वो भी चाह रही कि इस मामले का जल्द से जल्द उद्भेदन हो, लेकिन कड़ियां किस तरह से जुड़ रही है, इसके पीछे कौन थे, साजिशन हत्या थी या गैर इरादतन हत्या थी, क्यों हत्या की गई, ऑटो का इस्तेमाल क्यों किया गया, उसी उसके एक दिन पहले ऑटो किस तरीके से चोरी हुई, तमाम ऐसी बातें हैं।
हम्म।
इन बातों का खुलासा तभी हो पाएगा जब कोई वरीय पुलिस पदाधिकारी इस पूरे मामले पर करके खुलकर बोलेंगे। तो एक संभावनाएं जताई जा रही है कि एसआईटी की टीम भी बहुत अच्छे से काम कर रही है और इन, ये भी चाह रही है कि जल्द से जल्द इस मामले का उद्भेदन हो। जी
बिल्कुल, उस मामले का उद्भेदन किया जाना जरूरी भी है, क्योंकि सीधे तौर पर पुलिस की साख पर सवाल उठा था। कोर्ट में पुलिस को काफी शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा था और ऐसे में अगर ये केस सीबीआई के हाथ चला जाता है इससे पहले कि एसआईटी की टीम Jharkhand पुलिस कोई बड़ा खुलासा करे, तो ये एक और शर्मिंदगी का सबब पुलिस के लिए हो सकता है।
देखिए, इसे शर्मिंदगी का सबब नहीं कह सकते हैं। पुलिस की प्रक्रिया अपने तरीके से जांच करने की होती है, एसआईटी टीम बनी है वो अपने तरीके से जांच कर रही है और सीबीआई की टीम का जो कार्यशैली है वो अपने तरीके से जांच चलती है। जिला पुलिस हो या एसआईटी की टीम हो, इनके ऊपर एक दबाव होता है कि जल्दी से जल्दी मामले का उद्भेदन करें और सीबीआई किसी मामले को लेती है तो थोड़ी सी जांच लंबा चलता है।
हम्म।
कोई भी मामला सीबीआई ने जांच किया थोड़े दिन लंबा चलता है, क्योंकि सीबीआई हर एंगल, हर पहलू, हर चीजों को समझते हुए जांच करती है। जांच तो ऐसे में पुलिस के सामने चुनौती रहती है, एसआईटी के सामने चुनौती रहती है, क्योंकि इनके सामने बहुत सारे काम होते हैं। जो भी पुलिस पदाधिकारी होते हैं, सिर्फ एक केस को नहीं देखना है, क्योंकि ये हाई प्रोफाइल मामला है, इसलिए इस केस में सारे पुलिस पदाधिकारी लगे हुए।
हम्म।
कई घटनाएं घटती है, कई मारपीट की घटनाएं घटती है, चोरी, छिनतई, डकैती, उसके बाद कई केसों का सुपरविजन होता है। तो ऐसे में पुलिस के सामने चुनौती होती है जब ऐसे मामले सामने आते हैं और चुनौतियों को किस तरह से स्वीकार करते हैं।
जी।
ये आज धनबाद में बैठक जिस तरह से पिछले छह दिनों से लगातार चल रही है, चुनौती है एक प्रकार का। इसमें एसआईटी के चीफ हैं, वो पिछले छह दिनों से धनबाद में कैंप किए हुए। सब बहुत दिनों बाद ऐसा कोई मामला है कि पूरा पुलिस महकमा धनबाद में कैंप किए हुए है। वो भी लगातार प्रयास कर रहे हैं, लगातार जिन जिन इलाकों में जाना हो रहा है जा रहे हैं, छापेमारी कर रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं, लोगों से समझ रहे हैं, लोगों से जानकारियां इकट्ठा कर रहे हैं।
हम्म।
चाहे वो जो अपराध से जुड़े लोग हों, सत्रह लोगों को भी गिरफ्तार पुलिस ने किया था, उनसे भी लगातार पूछताछ की जा रही है। जो जो आरोपी है Ranchi में बंद है अमन सिंह, उनके गुर्गे से, अमन सिंह से लगातार पूछताछ की जा रही है। तो जो कड़ियां हैं उनको खगालने को लेकर के जो भी जरूरत पड़ रही है एसआईटी की टीम को, वो लगातार उन जरूरतों को पूरा कर रही है।
जी।
लेकिन सवाल यही है, ये हाई प्रोफाइल मामला है, एसआईटी की टीम भी नहीं चाह रही कि कल वो कोई दस्तावेज लाए और किसी आरोपी को गिरफ्तार करते इस मामले में, तो कहीं ना कहीं को, कोई संभावना ना दिखे कि न्यायालय से उन्हें राहत मिल जाए। तो ऐसी पुख्ता सबूत भी एसआईटी की टीम जुटाने में लगी हुई है, पुख्ता दस्तावेज जुटाने में लगे हुए कि इस मामले का उद्भेदन करे तो जो आरोपी है वो सलाखों के पीछे नहीं हो, बल्कि उसे कड़ी से कड़ी सजा भी न्याय से मिले। तो इस बिंदु पे एसआईटी की टीम जांच कर रही है और इस बिंदु पे जांच करने में थोड़ा वक्त लगता है, थोड़ा टाइम, थोड़ा वक्त लगता है, क्योंकि दस्तावेज जुटाने होते हैं, पुख्ता दस्तावेज जुटाने होते हैं।
जी।
और सबसे बड़ी बात, जो दो आरोपियों को गिरफ्तार करके जेल भेजा, जो ऑटो चालक है, जो उनके सहयोगी रहे, उनके लिए भी पुलिस ने प्रयास किया है।
हम्म। बिल्कुल बड़ी चुनौती है और हम उम्मीद कर रहे हैं कि एसआईटी की टीम जो मामला अब तक जांच पड़ताल में इकट्ठा जानकारी कर पाई है उससे सीबीआई को बेहद मदद मिलेगी और संभव है कि एसआईटी की टीम सीबीआई कार्रवाई से पहले ही इस मामले में कोई बड़ा खुलासा कर पाए, क्योंकि लगातार एसआईटी हर पल इस मामले के उद्भेदन में ही जुटी हुई है।
नार्को टेस्ट, ब्रेन मैपिंग।
धन्यवाद दिलीप इस तमाम ताजा जानकारी के लिए।